इस वक्त हम देहरादून के चाय बागान यानी कि देहरादून के सबसे बड़े टी गार्डन में मौजूद हैं और ये टी गार्डन दशकों से अपराधियों के लिए अपराध करने की मुफीद जगह बना हुआ है। आए दिन यहाँ पर हत्या, बलात्कार, लूटपाट, चैन स्नैचिंग जैसे तमाम जो हैं वो अपराध यहाँ पर देखने को मिलते हैं। 80 और 90 का दशक ये जो इलाका था वो बड़ा ही सुनसान रहता था। यहाँ पर बताया जाता कि उस दौर में भी यहाँ हत्याएं होती थी, लूटपाट होती थी, लेकिन समय बदला। सन 2000 में राज्य गठन के बाद Tea Estate के चारों तरफ जो है रिहायशी इलाका काफ़ी घना आबादी वाला हो गया, चाहे वो कैंट क्षेत्र हो चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र हो। लेकिन इसके बावजूद भी है जो टी गार्डन में जो अपराधियों का जो अपराध करने का जो यहाँ जो एक सिलसिला है वो थमने का अब भी नाम नहीं ले रहा है। और आए दिन यहाँ पर इस तरह की घटनाएं बड़ी बहुत ही संवेदनशील तरीके से होती हैं। और यहाँ सबसे बड़ा इसका जो जो यहाँ पर असुरक्षा का जो भाव है वो ये है कि यहाँ चारों तरफ जो रास्ते हैं वो अलग-अलग दिशाओं में मिलते हैं और यहाँ से बड़ी आसानी से लोग चारों तरफ से टी गार्डन का कोई गेट ना होने की वजह से, कोई बाउंड्री ना होने की वजह से, तार बार ना होने की वजह से लोग आ जाते हैं। इस साइड आप देख सकते हैं कि ये आईएमए जाने का रास्ता है, चक्रोता रोड जिसे कहते हैं। इस साइड प्रेमनगर से जाने का रास्ता है। इस साइड मेरे आप पीछे देखेंगे ये रास्ता जो है वो चाय बागान से होकर जो है हिमाचल की तरफ जाता है और इस साइड ये वाला जो रास्ता है पीछे वाला ये आईएसबीटी सहारनपुर दिल्ली की तरफ मुड़ता है। तो यहाँ अपराधी जो है आ, आ, देर सवेर यहाँ पर घटनाएं करते रहते हैं और यहाँ से इस चाय बागान से आ, फरार हो जाते हैं, जो पुलिस के लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है क्योंकि चाय बागान इतना आ, किलोमीटर में फैला हुआ है कि यहाँ अपराधियों को पकड़ना बड़ा ही आ, कठिन हो जाता है। और
देखिए, जो प्रेमनगर में Tea Estate है ये अपराधियों की एक मुफीद जगह बन चुका है और यहाँ पर कई दशकों से, कई दस, मैं बात करूँ तो पिछले दस साल से यहाँ पे अपराधों की जो वारदातें हैं वो बढ़ती जा रही हैं। कई बलात्कार हो रहे हो रहे हैं, बलात्कार करके मारा जा रहा है, वहाँ पे कई हत्याएं करके मारा जा रहा है और बाहर के अपराधी भी मार कर किसी आदमी को हत्या करके वहाँ पर फेंक जाते हैं और भाग भाग जाते हैं। और इस तरीके से जो Tea Estate है, ये Tea Estate अपने आप में अपराधियों की एक मुफीद जगह बनता जा रहा है। और आने वाले समय पे, क्योंकि इसके साथ साथ क्योंकि Tea Estate अपने चारों तरफ से एक खुला स्थान है और खुला स्थान, देखिए पिछले 2016 की बात बताएं कि 2016 में भी एक घटना हुई थी जो एक रेसकोर्स की एक महिला का कत्ल किया गया था। उसके बाद कई कत्ल हुए, 2018 में हुए, 2019 में हुए, कई ऐसी वारदातें जो संगीन अपराध हुए हैं, जो अपराधी द्वारा संगीन अपराध किए गए हैं। एक अभी कल की घटना भी आपके सामने है कि एक छात्रा का, एक छात्रा का, स्कूली छात्रा का वहाँ पर मर्डर किया गया है और मर्डर करने के बाद वो अपराधी सीधा कोर्ट में भागा है। तो इस तरीके से जो Tea Estate है वो अपने आप में अपराधियों की एक ऐशगाह और मुफीद अड्डा बन गया है कि किसी की भी हत्या करके, कोई वारदात करके वो वहाँ पे छिप जाए और वहाँ से उसको करके डिस्पोजल करके और भाग जाता है।
इसी आधार पर ये Tea Estate को, Tea Estate अपने आप में आने वाले समय के लिए भी, वहाँ के रिहायशी इलाकों के लिए, महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए असुरक्षित स्थान बनता जा रहा है, क्योंकि वो चारों तरफ से खुला है और वहाँ पे चारों तरफ एक आबादी क्षेत्र है। आबादी क्षेत्र होने के साथ साथ वहाँ पे इस तरीके की वारदात, क्योंकि पहले ही आबादी क्षेत्र कम था और अब ज़्यादा होने के कारण किसी भी आदमी का पता नहीं चलता कि कोई आदमी कहाँ से आ रहा है, किस कारण जा रहा है, क्योंकि वहाँ पर भीड़ इतनी हो चुकी है। आबादी क्षेत्र होने के कारण उस टी, Tea Estate में ये हत्याएं और इस तरीके के बलात्कार, लूट की घटनाओं के अंजाम देकर, प्रेमनगर की घटनाएं भी देखें कि प्रेमनगर में जितनी भी हत्याएं हुई हैं या जितने भी लूट की घटनाएं हैं, उसमें अपराधी वहां पर अपराध करके उस Tea Estate के माध्यम से, उस जंगल के माध्यम से भागने में सफल हो जाता है।
देखिए, ऐसा मैं तो खुद प्रेमनगर के निवासी हूँ और विंग नंबर सात में रहता हूँ। बिल्कुल विंग नंबर के साथ सटा हुआ है ये चाय बगीचा। और चाय बगीचा के अंदर जो ये घटनाएँ होती हैं ये आज से नहीं हो रही हैं, ये लगभग दशकों से मैं देखता आ रहा हूँ। जब से एटी थ्री एटी फोर से मैं भी प्रेमनगर रह रहा हूँ, तो वहाँ अक्सर ऐसी घटनाएँ अक्सर होती रहती हैं। और सुरक्षा के बात बताई जाए तो चाय बगीचा एक ऐसा स्थान है जो चारों तरफ से आबादी से घिरा हुआ है, लेकिन उस चारों तरफ कोई ऐसी तार बाड़, कोई गेट सिस्टम ऐसा नहीं है कि किसी आने जाने वाले को मतलब कोई पूछे तो आप कहाँ जा रहे हो, कौन हो, किसी को पूछा जा सकता हो। पुलिस की गश्त बढ़नी चाहिए, नंबर एक बात, सुरक्षा कर तो बढ़ानी है। चारों तरफ तार बाड़ हो ताकि कोई आदमी कहीं से सिस्टम ऐसे ना घुस जाए कि किसी भी जगह से। गेट सिस्टम होना चाहिए, वहाँ सीसीटीवी कैमरा लगाया जाए, कौन गया कौन आया उसका रिकॉर्ड कम से कम पुलिस के पास होना चाहिए। और बाकी रही बात, पुलिस की गश्त तो बढ़नी चाहिए, पुलिस अपना काम करती है, लेकिन देखिए अपराध रोकने में केवल पुलिस को नहीं, एक हम लोगों को भी सामाजिक रूप से आना आगे आना पड़ेगा। कोई हमें अनजान आदमी दिखाई दे, कुछ इस तरह के ऐसी जगह पे कोई देखे तो हम उसे रोक के पूछ तो सके।
इसमें सबसे बड़ा जो सवाल है वो ये है कि ये जो Tea Estate जो अपराधियों के लिए अपराध करने के लिए एक मुफीद जगह बना हुआ है, यहाँ पर प्रॉपर अगर अलग अलग चौराहों पर अलग अलग जगह गेट सिस्टम बना दिया जाए, सीसीटीवी सर्विलांस लगा दिया जाए, तो ये इलाका जिस तरह से अपराधियों का एक पनागाह बना हुआ है उससे बचाया जा सकता है। परमजीत सिंह, ETV Bharat, देहरादून।